ऑलराइट, अगर आप थर्टी थाउजेंड के बजट में स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो और आपको चाहिए सैमसंग का, तो आपको जरूर से दिखेगा अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ Samsung A35। लेकिन आपको पता है क्या, सैमसंग का एक और smartphone Samsung Galaxy S21 FE जो कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ आता है, ये भी आपको थर्टी थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा। लिटरली काफी सारे लोगों को पता होगा क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए हैं इन दोनों के रिगार्डिंग कि दोनों में से बेस्ट कौन सा मिलता है। मतलब यार देख रहे हो, सैमसंग से ही सैमसंग की टक्कर आप लोग करवा रहे हो। तो चलो आज की वीडियो में फुल टू आपको एक्सप्लेन करता हूँ ना कि दोनों में से बेस्ट कौन यहाँ पे मिल जाता है। एक थोड़ा फ्लैगशिप वाला था लेकिन अभी सस्ते दाम में मिल रहा है, एक है ही वो सस्ते दाम वाला फ़ोन, लेकिन दोनों में से बेटर कौन मिल जाएगा, चाहे वो बिल्ड हो, परफॉर्मेंस हो, चाहे आपका कैमरा हो, क्योंकि कैमरा यार बड़ी तगड़ी वाली चीज़ S21 FE में मिलती है। बाकी इन दी एंड आपको बताऊंगा अभी कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। बिना टाइम गवाए सबसे पहले यार देखो बिल्ड और डिजाइन से शुरुआत कर लेते हैं। एक चीज क्लियर कट बताऊंगा, बैक से दिखने में मुझे ए वाली सीरीज ज्यादा बेटर लग रही है यहाँ पे S21 FE के मुकाबले। वैसे देखो एक चीज दोनों में ही डिफरेंस में मिलती है, जैसे ए वाली सीरीज के अंदर आपको बैक में ग्लास मिलता है लेकिन जो इसका फ्रेम है ये प्लास्टिक का मिलेगा, जहां की एस सीरीज जो है S21 FE इसमें बैक में प्लास्टिक है, इसका मिडिल फ्रेम एल्यूमिनियम वाला मिलता है। एक और चीज आपको क्लियर कर दूं, अगर आप हल्का छोटे साइज में यहाँ पे स्मार्टफोन देख रहे हो, S21 FE आपके लिए बहुत ज्यादा बेटर होगा। मतलब यार इसकी इन हैंड फील ना बहुत ही प्रीमियम वाली आती है और बहुत ही ईजिली आप इसको वन हैंड यूज कर सकते हो। जहाँ पे ए सीरीज देखो, ये बड़ा है, चौड़ा है, भारी भी है। यस, 200 प्लस ग्राम का इसका वेट आता है। मेरे को पर्सनली इसका वेट जो डिस्ट्रीब्यूशन है इतना पसंद नहीं है। थिक भी बहुत ज्यादा यार यहाँ पे स्मार्टफोन है, ऊपर से आप इसके ऊपर कवर लगाओगे ना तो और भी ज्यादा यहाँ पे ये थिक हो जाएगा। हाथ में ये भी इस तरीके से आता है, लेकिन हाँ थोड़ा चौड़ाई में ये ज्यादा है। तो पर्सनली अगर आप मुझसे पूछोगे दोनों में से बिल्ड और डिजाइन किसका ज्यादा पसंद है, मैं ओवरऑल S21 FE की तरफ जाऊंगा। देखो मिडिल फ्रेम एल्यूमिनियम वाला आता है, बैक से प्लास्टिक है तो ठीक है, ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन मैट फिनिश में है, फिंगरप्रिंट स्मचेस नहीं आएंगे। वैसे स्क्रैचेस वगैरह भाई दोनों में ही आ जाएंगे और दोनों ही इन द बॉक्स के अंदर आपको कोई टेम्पर्ड नहीं देते हैं, कोई कवर नहीं देते हैं, तो उसके पैसे ना अलग से आप जरूर से जोड़ लेना और जब भी ऑर्डर करो तो साथ में ही ऑर्डर कर देना, क्योंकि दोनों में ही बड़ी ही ईजिली स्क्रैच वगैरह आ जाएगा। भले ही दोनों के फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास विक्टस की ही क्यों ना प्रोटेक्शन हो, वैसे ए वाले के अंदर विक्टस प्लस के प्रोटेक्शन मिल जाती है, लेकिन स्क्रैचेस वगैरह भाई दोनों में ही बड़े ही इजीली आ जाते हैं। दूसरी जगह जहां मैं आपको बताऊं ना दोनों बड़ा ही इक्वल वर्क करते हुए मिलेंगे, वो है डुअल स्पीकर। दोनों में ही मिलते हैं, दोनों में ही डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिल जाता है, दोनों के ही स्पीकर लाउड हो जाते हैं। लेकिन मुझे टाइनी लिटिल बिट ट्यूनिंग यहाँ पे S21 FE की बेटर लगी है, लिटिल बिट, बहुत ज्यादा फर्क नहीं मिलेगा। लेकिन यस, अगर आप पूछोगे हैप्टिक्स यानी वाइब्रेशन मोटर में कौन बेटर है, तो वो S21 FE यहाँ पे आपको थोड़ा वाइब्रेशन मोटर में बेटर मिल जाता है। इवन देखो दोनों में आईपी रेटिंग, एक ए वाली सीरीज में IP67 मिल जाती है, एस में 68 की मिलेगी। तो यहाँ पर भी देखोगे ना जो एस है थोड़ा सा बेटर आपके लिए हो जाता है। ये वैसे दोनों में ही आपको एनएफसी का जो सपोर्ट है मिल जाएगा। लेकिन जहां पे शॉकिंग वाली चीज आती है वो है डिस्प्ले। भाई यहाँ पे देखो दो साल पुरानी डिस्प्ले, यहाँ पे देखो अभी एकदम लेटेस्ट वाली डिस्प्ले। अब बेजल्स वगैरह देख के मेरे को बताओ कौन सा ज्यादा आपको पसंद आ रहा है। मतलब कतई में यार क्या कर रहा है सैमसंग, इतने मोटे मोटे यूनिफॉर्म बेजल्स से अच्छा यार ये पतला वाला बेजल्स देख लो, ये ज़्यादा तगड़े मुझे पर्सनली लग रहे हैं। आपको कौन सा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताना। जा रहे हो कमेंट करने तो वो लाइक वाला बटन भी साइड में होगा, उसको दबा के यार सब्सक्राइब वाले बटन को भी दबा देना अगर ऐसे ही कंटेंट आपको देखना पसंद है तो। देखो सबसे पहले एक डिस्प्ले में भी आपको थोड़ा सा मैं फर्क बताऊंगा। जहां पे ये एस वाली सीरीज है ना, ये two X dynamic AMOLED display मिलती है, जहां पे ये जो ए वाली है इसके अंदर सिर्फ एस एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। इसका फर्क आपको पता है क्या, H D R ten plus certified आपको यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty one F E मिल जाएगा। यानी नेटफ्लिक्स वगैरह में आप एच डी आर कंटेंट इसके अंदर ईजिली वॉच कर सकते हो। और एक और चीज मैंने देखी, जो व्यूइंग एंगल है ये काफी ज्यादा बेटर आपको एस ट्वेंटी वन एफ ई का मिलता है as compare to A thirty five. तो ये थोड़ा सा आपको दो डिफरेंस में यहाँ पे मिलेगा। लेकिन जब आप जाओगे कलर्स वगैरह देखने, देखो एक चीज और भी आपको यहाँ पे बताऊं, जो ए थर्टी फाइव है इसके अंदर आप फोर के एच डी आर वीडियो चलाने जाओगे यूट्यूब के अंदर ना, तो ये लैग हो जाता है, चला जाता है फोर एटी पी में, तो इसके अंदर फोर के एच डी आर वीडियो तो चलती ही नहीं है, जहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई के अंदर स्मूथली चलती हुई मिलेगी। बाकी अगर आप कलर्स वगैरह देखोगे तो ऑलमोस्ट इक्वली आते हैं। एस ट्वेंटी वन एफ ई के कलर्स मैंने देखा थोड़े से ज्यादा वाइब्रेंट, थोड़े से ज्यादा कॉन्ट्रास्टी साइड में है as compare to A thirty five, लेकिन कंटेंट वगैरह आप दोनों में ही अच्छी तरीके से एंजॉय कर पाओगे। इवन एस ट्वेंटी वन एफ ई के अंदर जैसे मैंने बोला H D R ten plus certificate मिलता है, तो उधर भी यार कंटेंट जो है ना आप बेटर तरीके से एंजॉय कर सकते हो। तो ऑफकोर्स डिस्प्ले के मामले में मुझे एस ट्वेंटी वन एफ ई ज़्यादा बेटर यहाँ पे लगा है। इवन अगर आप पीक ब्राइटनेस भी देखोगे एस ट्वेंटी वन एफ ई की आपको बारह सौ निट्स मिल जाती है, जहाँ पे ए थर्टी फाइव की आपको थाउजेंड निट्स की मिलेगी। वैसे आउट ऑफ विजिबिलिटी में किसी में भी समस्या नहीं है, डायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी नॉर्मली दोनों विजिबल होते हैं। हाँ, थोड़ा सा ब्राइटर आपको एस ट्वेंटी वन एफ ई हो जाएगा। वैसे दोनों में ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, क्विकली अनलॉक हो जाएगा, उधर भी ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन I know आप जानना चाहते हो भाई परफॉर्मेंस में कौन निकल के आता है, क्या लगता है कौन निकल के आता है भाई? Snapdragon triple eight versus Exynos thirty eighty. भाई साहब भाई साहब भाई साहब ऑन पेपर स्कोर देखो, देखो हाँ स्नैपड्रैगन ज्यादा बेटर स्कोर करता हुआ मिलेगा, चाहे तो हो, गीक बेंच हो, सीपीयू थ्रॉटलिंग हो, even read and write speed में भी यार आपको स्नैपड्रैगन ज्यादा बेटर स्कोर करता हुआ मिलेगा। यूएफएस थ्री पॉइंट वन की स्टोरेज एस ट्वेंटी वन एफ ई मिलेगी, जहां पे यार यूएफएस टू पॉइंट टू की आपको ए थर्टी फाइव में मिलती है। तो यहाँ पर भी देखोगे ज्यादा फास्टर आपको सैमसंग एस ट्वेंटी वन एफ ई आ जाता है। डे टू डे यूज में आओगे, यहाँ पर भी मैं आपको क्लियर कट बोल सकता हूँ एस ट्वेंटी वन एफ ई ज्यादा फास्टर ऐप्स को ओपन करता है। ऐप्स को फास्टर ओपन करना छोड़ो, यहाँ पे यार लैग्स और जिटर्स भी बिल्कुल नहीं देखने को मिलते हैं, जहाँ पे ए थर्टी फाइव के अंदर कई टाइम पे मैंने देखा है भाई बड़े ज्यादा यहाँ पे लैग्स और जिटर्स वगैरह आपको इसके अंदर यूआई एनिमेशन के अंदर देखने को मिलेंगे। वैसे एनिमेशन दोनों को ही ठीक है, स्मूथ है, लेकिन जब आप नॉर्मली चलाओगे ना तो जो ए थर्टी फाइव है इसके अंदर बहुत ज़्यादा आपको शटर लैग्स वगैरह यहाँ पे मिलेंगे, जो यूआई का एनिमेशन है वो अटकते हुए यहाँ पे मिलेंगे, थोड़ा सा लैग होता हुआ मिलेगा। ये ए थर्टी फाइव बहुत ज़्यादा मिलता है, जहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई जो कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ आता है, इसके अंदर ऐसी कोई समस्या आपको नहीं मिलती है। नॉर्मल यूजर्स के अंदर बड़ा ही मक्खन बटरी स्मूथ चलता हुआ आपको मिलेगा। इवन अगर आप मल्टीटास्किंग भी करोगे ना, वहां पे भी क्लियर कट आप जो डिफरेंस है यहाँ पे नोटिस कर पाओगे, जो कि पर्सनली मैंने नोटिस करा है। ऑप्टिमाइजेशन भी भाई बड़ी तगड़ी यहाँ पे निकल के आती है, तो ये चीज़ तो भाई बड़ी ही क्लियर कट होती है। इवन अगर आप हैवी टास्क में जाते हो, जैसे मान लो काइन मास्टर की एडिटिंग के अंदर गए, वहां पे भी मैंने देखा है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता हुआ आपको मिल जाएगा एक्सिनोस के कंपेरिजन में, तो इधर भी आगे लीड लेता हुआ मिलता है। लेकिन यस, काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आएंगे हीटिंग वाला इशू स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट में है, उसका क्या यहाँ पे कार्य है, किस तरीके से है। एक चीज़ मैं बताऊं, देखो जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट है एस ट्वेंटी वन एफ के अंदर ज़रूर से हीट होता है, लेकिन ये तब होता है जब आप इसके ऊपर हैवी टास्क थ्रो करो। मान लो आप धूप में गए दस पंद्रह बीस पच्चीस मिनट आपने वीडियो रिकॉर्डिंग लगातार करी, हीट हो जाएगा। गेमिंग करी आपने आधी घंटा इंडोर के अंदर, अगर सिर्फ नॉर्मल फैन चल रहा है, हीट जरूर से हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ आपको ये इसने एक्सिनोस भी देगा, लेकिन एक्सिनोस क्या है, थोड़ा सा कम हीट होता है, लेकिन ये एक्सिनोस परफॉर्मेंस भी नहीं दे पाता है। एटलीस्ट एस ट्वेंटी वन एफ ई जो है परफॉर्मेंस तो आपको देता है हीटिंग के साथ। यहाँ पे यार ये ए थर्टी फाइव वही दे ही नहीं पाता है, तो भाई हीट भी ले लो परफॉर्मेंस भी ना दो तो क्या फायदा। इससे बेटर तो एस ट्वेंटी वन एफ ही है। जैसे मैं अभी गेमिंग कर रहा था, दोनों के अंदर मैंने गेमिंग करके देखी, एक्सट्रीम सेटिंग यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई के अंदर अनलॉक मिल जाती है बी जी एम आई के अंदर। Can you guess A thirty five के अंदर क्या मिलता है? <laughs> स्मूथ और हाई सेटिंग। अब मैंने चलो चलो हाई सेटिंग है, लेकिन गेम प्ले करके देखते हैं। ऑप्टिमाइज तो कतई कहीं से कहीं तक है ही नहीं। अब देखो बेबी अपडेट्स वगैरह के बाद एक्सट्रीम सेटिंग अनलॉक हो जाए, लेकिन फिलहाल हाई के अंदर ही इतना बेकार गेम प्ले इसके अंदर मिला ना, बिल्कुल भी रिकमेंडेड है ही नहीं गेमिंग के लिए। जहाँ पे स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और आप देखो कैजुअल गेमिंग करते हो ना, तो हीटिंग वाली समस्या ज़्यादा आपको बॉदर नहीं करेगी। अच्छे से आप यहाँ पे इसको वर्क करा पाओगे, बहुत ज़्यादा आपको ड्रॉप नहीं मिलेगा कि सडन ड्रॉप आ जा रहा हो परफॉर्मेंस में, वो चीज़ को कंट्रोल करके लगता है। लेकिन यस, हीटिंग ज़रूर से मिलती है और तभी आपको मिलेगी जब आप इसमें बहुत ज़्यादा हैवी टास्क थ्रो करोगे। नॉर्मल यूजर्स के अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं मिलेगी। तो ये एक चीज़ ये अच्छी रहती है। देखो नॉर्मल यूजर्स भी आप अच्छे तरीके से अच्छी परफॉर्म कर लोगे ना तो एस ट्वेंटी वन एफ ई के अंदर मिलती है। यहाँ पे यार जो एक्सिनोस का थर्टी एटी है नॉर्मल यूजर्स में भी अटकता है ना और वार्म भी हो जाता है ना, तो फिर मजा किस चीज का रह गया यार। अब पूछोगे आप यार यूआई अपडेट का क्या सीन है। देखो दोनों फिलहाल आपको एंड्रॉइड 14 पे चलती हुई मिल जाएगी। एक चीज थोड़ा सा मैं क्लियर कर दूं, Samsung S twenty one F E Android twelve के साथ आया था, थर्टीन फोर्टीन का अपडेट मिल गया। आई थिंक इसको अब फिफ्टीन और सिक्सटीन का ही अपडेट मिलेगा। एक चीज़ ये मैं थोड़ा सा कंफ्यूजन में हूँ कि इसको रेगुलर अपडेट कब तक यहाँ पे मिलेंगे। अगर आपके पास कोई लिंक वगैरह है तो ज़रूर से यार डाल देना। कुछ जगह पे मैंने देखा है इसमें लिखा है दो साल की बची है, कुछ जगह पे एक साल की बची है। एक साल की तो नहीं होगी, दो से ज़्यादा ही होगी जहाँ तक मुझे पता है। लेकिन यस, जो ए थर्टी फाइव है इसमें आपको फोर ईयर्स की अभी अपडेट तो बहुत ही आराम से मिलेगी। लेकिन फिर से मैं वही चीज़ फेंकूंगा ना, एक्सिनोस अभी एंड्रॉइड फोर्टीन को हैंडल नहीं कर रहा है, तो आप कितना सोचोगे यार फ्यूचर में चार साल में जाके कितना ही अच्छा अपडेट्स के बाद आपका डिवाइस चलेगा। तो इसलिए इतना ज़्यादा कि अपडेट्स पे फोकस मत करो कि चार साल की अपडेट है तो उसके बाद बड़ा ही स्मूथ हो जाएगा, ऐसी उम्मीद मुझे इतनी नहीं है एक्सिनोस के साथ। स्नैपड्रैगन है, आप देखो दो तीन साल चलाओ उसको आराम से, आपका पैसा वसूल हो जाएगा, मैं ऐसा पर्सनली सोचता हूँ। बाकी देखो दोनों में ही ब्लोटवेयर वगैरह ठीक ठाक से आपको मिल जाते हैं, वो दोनों में ही आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। एक चीज़ अच्छी है कि ए थर्टी फाइव के अंदर वन यू आई सिक्स पॉइंट वन मिलता है, जहाँ पे अभी एस ट्वेंटी वन एफ के अंदर सिक्स पॉइंट जीरो मिलता है। अब इसकी अपडेट सिक्स पॉइंट वन की काफ़ी जल्दी आ जाएगी, ए आई वाले फीचर्स वगैरह भी इसके अंदर मिल जाएंगे, जो कि थोड़े बहुत दोनों में ही आपको मिलते हैं। जैसे ए थर्टी फाइव में मैंने देखा है जब आप कॉल वगैरह करो टेक्स्ट टू कॉल वाला वो जो है ए आई फीचर वो इसके अंदर मिलता है। बाकी अगर आप नॉर्मल फीचर्स वगैरह देखोगे तो एस सीरीज में ज़्यादा मिलते हैं, जैसे डेक्स मोड वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो कुछ दो चार फीचर्स जो है आपको ज़्यादा एस ट्वेंटी वन एफ ई में मिलेंगे ही मिलेंगे। बाकी नॉर्मल जैसे कॉल रिकॉर्डिंग करना हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना हो, वो दोनों में मिलते हैं। एन एफ सी का सपोर्ट दोनों में ही मिल जाता है। वो चीज़ आपको सिक्योर फोल्डर वगैरह, ऐप को लॉक करना हो, हाइड करना हो, वो चीज़ दोनों में ही आपको इक्वल मात्रा में मिलेगी। लेकिन यस, एक दो फीचर्स S21 FE में आपको थोड़े से ज़्यादा ही मिलेंगे। बाकी देखो A35 के अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट भी मिल जाता है, जहाँ पे SD कार्ड स्लॉट आपको S21 FE में नहीं मिलेगा, एक थोड़ी सी चीज़ यहाँ पे है। लेकिन जो बैटरी की बात आती है, आई थिंक यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना चाहिए। देखो S21 FE के अंदर आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है, A35 के अंदर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाएगी। आ, एक चीज़ मैंने थोड़ी सी नोटिस करी है कि यस, अगर आप यहाँ पे S21 FE लेते हो, दिन में आपको हो सकता है दो बार इसको चार्ज करना पड़ जाए। जितनी बार मैंने यूज़ करा है इसका दिन भर में पाँच घंटा साढ़े चार घंटा उससे ज़्यादा बैटरी बैकअप नहीं जाता है। जहाँ पे A35 के अंदर ईजिली आपको छः साढ़े छः घंटे का जो बैटरी बैकअप है निकल के आ जाएगा। तो ये एक थोड़ा सा बैटरी में ज़रूर से मात खा जाता है S21 FE, लेकिन ये थोड़ा सा ओवरकम करता है ना कि इसके अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग भी मिल जाती है पंद्रह वॉट की, तो वो थोड़ी सी एक चीज़ है। बाकी दोनों में जो चार्जिंग है वो पच्चीस वॉट की ही मिलती है। लेकिन फास्टर कौन चार्ज होता है, S21 FE आपको सिर्फ अराउंड अराउंड एक घंटा पच्चीस मिनट में फुल चार्ज हो जाएगा, जहां पे A35 एक घंटा पैंतालीस मिनट लेता है, तो लॉन्गर टाइम भी यहाँ पे लेता है। लेकिन इन दी एंड बात आती है कैमरास की, किसमें तगड़े वाले कैमराज यहाँ पे मिलते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग सैंपल वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। चलो आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले मेन सेंसर की यहाँ पे बात कर ली जाए तो A35 के अंदर आपको पचास मेगापिक्सल का OIS के साथ मिल जाता है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, पांच मेगापिक्सल का मैक्रो मिलेगा। S21 FE के अंदर आपको बारह मेगापिक्सल का मेन, एट मेगापिक्सल का टेलीफोटो एंड बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है। सेल्फी कैमरा बत्तीस मेगापिक्सल का S21 FE में मिलेगा, तेरह मेगापिक्सल का एट थर्टी फाइव के अंदर यहाँ पे मिलता है। वैसे देखो वीडियो रिकॉर्डिंग की बात रही, बैक से फोर के थर्टी एफ पी एस के अंदर ए थर्टी फाइव के अंदर और फोर के सिक्सटी एफ पी एस के अंदर आपको S21 FE के अंदर ऑप्शन मिलता है।
ऑलराइट मेरे यारों, मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो रिकॉर्डिंग सैंपल। देखो एक साथ में काफ़ी सारे फ़ोन का वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। काफ़ी सारे लोग कमेंट करते रहते हैं भैया आपकी वीडियो में एक ही जैसे सैंपल लगा देते हो, लेकिन गाइस एक्चुअली में बहुत सारे फ़ोन अलग अलग यहाँ पे मैं रिकॉर्ड एक ही साथ कर लेता हूँ ताकि यार सबके साथ मैं कंपैरिजन ईजिली करता हूँ। जैसे यहाँ पे आप मुझे को देख के बताओ आपको सबकी वीडियो रिकॉर्डिंग में किसकी सबसे ज़्यादा बेस्ट लग रही है, साउंड क्वालिटी बताओ यार किसमें ज़्यादा अच्छी तरीके से मेरी सुनाई दे रही है और बैकग्राउंड की नॉइज़ आपको ज़्यादा आ रही है, किसमें ऐसा लग रहा है। वैसे कैमरामैन थोड़ा सा पीछे जाइए ज़रा और पीछे दिखाइए कि यार धूप जो आ रही है उसके साथ साथ मेरे फेस को कौन अच्छी तरीके से यहाँ पे रिटेन करके पा रहा है, आ, कौन सा फ़ोन यहाँ पे अच्छी तरीके से धूप को रिटेन कर रहा है। वैसे अगर हम पीछे आ जाएं यहाँ पे धूप अभी यहाँ पे डायरेक्टली मेरे फेस पे पड़ी है तो आप मेरे को बता सकते हो कि किस तरीके की यहाँ पे क्वालिटी आ रही है। दौड़ो जल्दी दौड़ो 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 दौड़ो। तो कैमरा मैन हमारे दौड़ नहीं पा रहे हैं जल्दी से, लेकिन ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे मजाक की बात हटके जरूर से बताओ किसकी वीडियो रिकॉर्डिंग आपको ज़्यादा बेटर लग रही है बैकग्राउंड में इस तरीके से देख के जरूर बताना। देखिए
और यहाँ पे आई थिंक क्लियर कट थोड़ा सा यहाँ पे हो जाता है ना कि S twenty one F E के अंदर आप ज़्यादा बेटर तरीके से, ज़्यादा बेटर क्वालिटी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड बैक कैमरा से यहाँ पे कर पाओगे आई थिंक. बाकी उसी के अलावा अगर मैं फ्रंट की बात करूँ, यहाँ पर भी सिमिलर चीज़ करती हुई मिलेगी। A35 के अंदर फोर के थर्टी एफ पी एस है, आ, ये S21 FE के अंदर फोर के सिक्सटी एफ पी एस है।
ऑलराइट गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रंट सेल्फी कैमरा की वीडियो रिकॉर्डिंग किस तरीके से रिकॉर्ड हो रही है। You can tell me in the comment section, क्योंकि मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपको देख के कौन सी ज़्यादा बेटर लग रही है। वैसे ऑफकोर्स बैक में देखोगे यहाँ पे यार सनडाउन हो चुका है, और कौन ज़्यादा अच्छी तरीके से बैक में एडजस्ट कर रहा है। इवन अगर आप देखो यहाँ पे फेस को कौन ज़्यादा अच्छी तरीके से मेरे यहाँ पे रिटेन कर पा रहा है। एक बार स्टेबलाइजेशन देखने के लिए थोड़ा सा मैं दौड़ के दिखाता हूँ आपको। तो स्टेबल वीडियो आप बताओ मेरे को किसमें ज़्यादा आपको लग रही है यहाँ पे कि स्टेबिलिटी किसमें ज़्यादा बेटर है, कमेंट करके ज़रूर से बताना। वैसे आप देखो यहाँ पे आ, इस तरीके से यहाँ पे धूप पड़ी है और इस तरीके से यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी। इवन डू टेल मी कि आपको ऑडियो रिकॉर्डिंग में कौन सा ज़्यादा बेटर लग रहा है, आ, नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना।
वैसे देखो वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों में ही तगड़ी निकल के आती है, लेकिन वही यार डिटेल्स वगैरह की बात रहती है कि यार S21 FE के अंदर आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है। इवन देखो सैमसंग का फोन है, दोनों के अंदर फ्रंट और बैक से आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन वही फिर से चीज़ है कि यार फोर के थर्टी एफ पी एस तक लिमिटेड A35 के अंदर, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का आपको S21 FE के अंदर मिल जाएगा।
अच्छा, सैमसंग में एक अच्छी चीज़ मिलती है कि आप इस तरीके से नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड करते करते इसको शिफ्ट कर सकते हो डायरेक्टली फ्रंट सेल्फी कैमरा में। तो इस तरीके से फ्रंट सेल्फी कैमरा में भी यहाँ पे ये शिफ्ट हो जाएगा, तो व्लॉगिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो जाता है। यहाँ पे देखो इसको इस तरीके से आपको यहाँ पे मिलेगा। तो front selfie camera video record करते करते बैक कैमरा में शिफ्ट करना, ये ऑप्शन बड़ा ही तगड़ा मिलता है। और सैम ये का लिमिटेड यहाँ पे मिलेगा। ओ I S वगैरह भी आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके की यहाँ पे तगड़ी यहाँ पे मिल रही है। कैमरा भी यहाँ पे इस तरीके से मिल जाता है।
बाकी S21 FE के अंदर आपको एक दो और भी फीचर मिलते हैं, जैसे पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड करनी हो इसके अंदर आप कर पाओगे, डुअल वीडियो मोड वाला जो वीडियो रिकॉर्ड करनी हो वो भी आप इसी के अंदर कर सकते हो। ये A35 के अंदर मिस आउट होती है। तो जैसे मैंने बताया ना, दो तीन फीचर आपको ज़्यादा ही ज़्यादा मिलेंगे S21 FE के अंदर, तो वो थोड़ा सा बेटरमेंट में यहाँ पे आ जाता है। लेकिन जब हम बात करेंगे यार जो कैमरा सेटअप मिलता है, सबसे पहले देखो अल्ट्रा वाइड कैमरा की बात कर लेते हैं। 12 मेगापिक्सल वर्सेस 8 मेगापिक्सल। यहाँ पे एक चीज जरूर से आप देख सकते हो, जो A35 है थोड़ी डार्कर साइड में इमेजेस वगैरह को क्लिक करता है, जहाँ पे S21 FE थोड़ा कूलर टोन में यहाँ पे लेता है, थोड़े ब्राइटर होकर यहाँ पे इमेजेस निकल के आती है। इवन थोड़ी सी सेचुरेटेड साइड में भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। ओवरऑल अगर आप फर्स्ट ग्लांस में देखोगे I am sure कि S21 FE की इमेज ज़्यादा बेटर यहाँ पे आपको मिलेगी। इवन डिटेल्स वगैरह शेडोज वगैरह के साथ यार S21 FE के अल्ट्रा वाइड कैमरा के अंदर ज़्यादा बेटर यहाँ पे निकल के आती है। लेकिन जब मेन कैमरा सेंसर की बात आती है, देखो S21 FE में एक और जैसे मैंने बताया आपको एट एक्स टेलीफोटो भी कैमरा मिलता है थ्री एक्स जूम के साथ, तो वो भी एक बेटर चीज़ में ज़रूर से ऐड होता है। लेकिन अगर आप मेन सेंसर में देखोगे कलर्स वगैरह का सबसे बड़ा फर्क मिलता है कि S21 FE थोड़ा सा वार्मर टोन में है, A35 आपको कूलर टोन में पिक क्लिक करता हुआ मिलेगा। लो लाइट के अंदर सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो यार डिटेल्स वगैरह के मामले में S21 FE के अंदर डिटेल काफी बेटर यहाँ पे निकल के आती है। इवन पोर्ट्रेट मोड का जो एज डिटेक्शन है वो भी आप देखोगे S21 FE का थोड़ा सा बेटर ही रहता है, ऑलमोस्ट सिमिलर है। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में अगर आप देखो या आप थ्री एक्स शॉट वगैरह में भी देखोगे आपको यहाँ पे S twenty one F E के अंदर जो एडवांटेज है कि पोर्ट्रेट की ज़्यादा बेटर डिटेल्स के साथ इमेजेस वगैरह निकल के आती है, वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इवन मैंने देखा है ना यार S twenty one F E के अंदर थोड़ी खिली खिली फोटो निकल के आती है। जैसे मैंने फूड वगैरह की फोटो क्लिक करी, यहाँ पे देखो S twenty one F E की कितनी बेटर लग रही है। वहीं पे अगर आप देखो ए थर्टी फाइव की एकदम डल डल सी वहाँ पे लग रही है। तो यार इमेजेस में जो मज़ा आना चाहिए ना देखते ही, वो S twenty one F E के अंदर आपको ज़्यादा मिल जाएगा। इवन जब हार्श कंडीशन की बात रहती है, जैसे बैकग्राउंड में एकदम हार्श लाइटिंग है, वहाँ पे अच्छे तरीके से फेस को लिटअप जो है वो भी S twenty one F E ज़्यादा बेटर तरीके से कर लेता है as compare to A thirty five. देखो यहाँ पे मोटी मोटी मैं बात बताऊँ ना, ईजिली मैं आपको बोल सकता हूँ S twenty one F E का जो कैमरा है ज़्यादा पॉपियर इमेजेस निकालता है, ज़्यादा बेटर लुकिंग इमेजेस निकालता है, इवन ज़्यादा बेटर डिटेल्स के साथ यहाँ पे इमेज निकालता है। और इसमें यार एडवांटेज तो है कि थ्री एक्स टेलीफोटो वाला आपको वो जो कैमरा है वो मिल जाता है, तो उधर थोड़ी एडवांटेज के साथ ज़्यादा बेटर बैक का सेटअप आपको S twenty one F E का क्लियर कट मिल जाएगा। लेकिन हाँ, सेल्फी कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो एक चीज़ ज़रूर से नोटिस होती है कि यार ए थर्टी फाइव के अंदर जो इमेजेस है काफ़ी शार्पर निकल के आती है। मतलब अगर आप देखो मेरे चेहरे पे दाने है ना, तो उसके अलावा कुछ और दाने और भी एक्स्ट्रा ये ऐड कर देगा, कुछ उस टाइप वाली इमेज निकल के आती है। और वो I don't think कि किसी को भी इतनी ज़्यादा पसंद है कि जो दाने ना हो वो भी आपके दाने निकाल दे। आप देखोगे यार दिखने में ज़्यादा बेटर आपको यहाँ पे कभी कभी लग सकती है। आप देखो वहीं पे S twenty one F E की आपको थोड़ी सी स्मूदर साइड में इमेजेस मिल जाएगी। वैसे डिटेल्स वगैरह दो, दोनों में ओवरऑल आपको अच्छी मिलती है। पोर्ट्रेट मोड का एज रिजेक्शन भी थोड़ा सा बेटर मुझे S twenty one F E के अंदर लगा है। एस डी आर वगैरह दोनों में ही यार सिमिलर टाइप का आपको वर्क करता हुआ मिल जाता है। लो लाइट के अंदर भी इमेज वगैरह दोनों में ही ठीक ठाक से यहाँ पे निकल के आती है। लेकिन सेल्फी कैमरा के मामले में I will prefer more S twenty one F E over to A thirty five. बाकी आपकी क्या राय है ज़रूर से आप कमेंट करके बताना। आपको वो जो ओवर शार्पनिंग वाला इफेक्ट है वो थोड़ा पसंद है कि नॉर्मल जिस तरीके से S twenty one F E के अंदर आ रही है। देखो शार्पनिंग वाला इफेक्ट कभी कभी अच्छा लगता है जब अच्छी खासी लाइटिंग हो, लेकिन अगर आप थोड़ा डार्क में जाते हो ना बहुत ज़्यादा अजीब सा यहाँ पे चेहरा कभी कभी हो जाता है, तो वो दिखने में नहीं अच्छा लगता है। पर्सनली मेरे को नहीं अच्छा लगता है। लेकिन अभी दाने हैं वो बात अलग है, जब इमेज क्लिक करी थी तब उतने नहीं थे जितने ज़्यादा इसके अंदर दिख रहे थे, तो वो चीज़ थोड़ी सी यहाँ पे डिफरेंस में निकल के आती है। लेकिन अगर आप ओवरऑल देखोगे ना, बस देखने की जरूरत नहीं, I think आप लोग खुद ही ज्ञान लगा सकते हो कि यार कितना ज़्यादा better S twenty one F E यहाँ पे डिवाइस निकल के आता है। बस अगर एक दो चीज़ को इसके अंदर छोड़ें, जैसे कि आपको यहाँ पे थोड़ा बैटरी का इशू मिलेगा, बाकी उसके अलावा चाहे डिस्प्ले हो चाहे परफॉर्मेंस हो, चाहे हीटिंग को भी अगर हम साइड कर दे तो जो एक्सिनोस में मिलती है वो उसको भी साइड करके आप सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह भी दो तीन साल की अभी आपको इसके अंदर मिल ही जानी है। तो यार clear cut choice better S twenty one F E मेरे हिसाब से रहती है as compare to A thirty five. बाकी आपका क्या मानना है कमेंट के सेक्शन में ज़रूर से बताना। क्या आप चाहते हो कि आप नॉर्मल यूजर्स भी ना कर पाओ, या आप चाहते हो कि यार थोड़ी सी वार्मर के साथ आप एकदम तगड़ी वाली यूजेस भी कर लो, वो चीज़ आपके ऊपर है भाई, डिसाइड कर लो। बाकी जैसी वीडियो लगी लाइक कर दो, शेयर कर दो दोस्तों के साथ। मिलूंगा नई वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।